हेलो दूस्तों कैसे आप सभी लोग मैं प्रोफेसर निले शानल वाणी आप सभी लोग का स्वागत करता हूं मेरे चैनल पर जिसका नाम है नेट सेट एक्जाम परपरेशन तो पिछली बार की तरह इस साल भी हम नेट एक्जाम की आंसर की लेके आपके सामने आये हुए हैं तो जैसे आप लोगों को पता होगा लास्स टैंड मैंने I think so 16 जून को जो नेशनल इलिजिबिटी टेस्ट पूरे भारत में हुई थी मैंने उसकी केमिकल साइंस, फिजिकल साइंस, लाइफ साइंस, अर्थ साइंस और मैथमेटिकल साइंस इन सभी सब्जेक्स की मैंने आंसर की सिब्टीन ही दिन के अदर अप्लोड कर दियु थी और महारष्ट्र में जो सेट एक्जाम होई थी, वो महारष्ट्र में सेट एक्जाम अल्मोस्ट जितने भी सब्जेक्स में होई थी मैंने उन में से, I think so, 23 पेपर्स के मैंने आंसर की निकाले हुए थी अब ही आप लोग सोच ले होंका मेरे पास आंसर की आती कहां से और आंसर की मैं कैसे निकालता हूँ तो अल्मोस्ट मैं क्या करता हूँ कै मेरा जो चेनल है, नेट सिट एक्जाम परप्रपरेशन उसको प्रमूट करने के लिए मैं खुद आंसर की बनाता हूँ मेरा खुद का life science subject है तो मैं life science की answer की मैं खुद ही बना लेता हूँ और मैं और भी teachers की और मेरे friends की में मदद लेता हूँ और बाकी जो भी subject हैं मान लो फिजिकल सायंस हैं फिजिक से related तो मेरे फिजिक की जो भी friends है जो senior में university में प्रोफेसर हैं रेटायर्मेंट के पहुच गये हैं और वो लोग भी net set exam पास हैं PhD हैं doctorate हो चुके फेलोशिप उनके अंडर में काफी लोग fellowship कर रहे हैं तो वो जो genius लोग होते हैं मैं उनको खुद अपनी तरफ से पैसे देके answer की बनाता हूँ जैसे question paper मेरे पास आता है मैं उनको answer की उनसे answer की बना लेता हूँ सिब almost आंठ ये 10 गंटे के अंगर वो मुझे अपनी answer की बना देते हैं फिर में record करके answer की आप लोग वी सामने जाता हूँ तो यह हुआ simple सा दरीका मैं मेरे चैनल को promote करने के लिए उन teacher को hire करता हूँ उनको पैसे देता हूँ और उनके पैसों से मुझे answer की मिलती है और मैं answer की अफ्रोड करता हूँ एचले मैं खुद भी कर सकता हूँ लेकिन मैं मेरे subject में माहित हूँ मेरे subject life science में मेरे subject life science मेरे subject, coaching classes, biology classes, नंदरवार महारष्ट में तो मैं सभी subject की मैं answer की upload करता हूँ पिछली बार I think 23 June को set exam हुई थी महारष्ट में तो मैंने इतने paper upload की हुझे अप्लोड कैसे कर रहा था मैं मैंने 23 जून को जैसे एक्जाम हुई थी तो उसके 3-4 दिन बाद मैंने मेरी सब्जेक्ट लाइफ साइंस की अंसर की अपलोड की तो अंसर की को अपलोड करने के बाद इतने लोगों ने देखा और बाकी अधर सब्जेक्स के डिसिप्लिन की जो थे तो सबसे बहले मुझे मैसेज आया था एक हिस्ट्री सब्जेक्स मैंसी कोलपूर में से या तो नापूर में से कहीं से मैसेज आया था कि sir can you please make a answer key of a history subject, so I replied you why not तो मैंने पर एक YouTube पे एक video post किया हुआ था अप्लोड किया हुथा और उस video में मैंने बताया था कि if you want any kind of a answer key of any subjects of a set or you can say net exam then I will provide you answer key within two days तो जैसे ही मैंने ये वीडियो अप्लोड किया तो almost 23 subjects means 23 subjects के मेरे पास अब बिलीब ने करूँगे 23 subjects के मेरे पास question paper आया ये cam scan करके mobile में से और मैंने 23 out of 23 subjects को almost 4 या 5 देर के अंदर सभी के सभी subjects की answer की अप्लोड कर दी अगर आपको confirm चाहिए अगर आप ये चीजे प्रूफ मांगे हो तो चेक करना चाहते हो तो आप net set exam preparation की channel पे subscribe कीजे और bell icon दबाई और आपके वहाँ पे एक playlist देखेगी 23rd June set exam या तो 16 June 16 June 2019 ये दो आपको playlist मिलेगी और और playlist में आप answer की सब देख सकते हो मेरे पुरानी और जैसी answer की मेरी थी almost 95-96% government की भी वह answer की हो थी तो almost government अगर एक एक दो-दो मेने के बाद answer की upload करते हैं मैं almost 3-4 दिनों के अंगर answer की अपलोड करते हूँ तो आज की हमारी answer की जो है वो वीडियो है answer की of chemical science, answer की of you can say geographical science, answer की of life science, you can say earth science, mathematical science और physical science ये इन 5 सब्जेटों के उपर almost हमारी answer की होगी तो हम पहले से शुरू करते ही life science तो देखो मेरा खुद का सब्जेट लाइफ science है इस बर paper online होने वाले है तो ये भारत में I think so first time paper online होगे तो paper online कैसे होते हैं इसका हम पहले से अंदाचा नहीं लगा सकती है ये जो UGC है University Grant Commission, CSR, Council of Scientific Industrial Research इन लोगोंने net exam की अभी पुरी जुमेदारी responsibility NTE को दे दिये मतलब National Testing Agency को तो ये National Testing Agency है वो paper online कर दिये कुछ लोगों के जहन में ऐसा भी होता है paper online करना मतलब कि आप mobile से कर सकते हो या तो laptop से कर सकते हो नहीं भाई आप mobile और laptop से नहीं कर सकते हो online का मतलब यह नहीं होता है कि आपके mobile में internet चाहिए online का मतलब यह होता है कि आपको एक specific location locate की जाती है alert की जाती है आपको उस location पे before examination जो time दिया हुआ है वहाँ पे आपको पहुचना होता है और पहुचने के पाद आपको अपना नाम पे register करना होता है रेपोर्टिंग time के time पे और आपको hall ticket और ID card के थ्रूँ आप अपनी exam दे सकते हो लेकिन exam पर देते हो तो उनकी system के उपर आपको बेंटना होता है तो यह कुछ चीज़े online की होती है अभी online exam कैसी होगी जैसे life science का subject हमारा कुछ ऐसा है कि फर्स्ट पेपर मतलब रेट का एक ही पेपर होता है इस अभी online से लेकिए बारा बजे तक तो इस बार में थोड़े कुछ changes आये होए जिसे section A होता है उसमें 20 questions होते है वो general questions होते है science related उस 20 में से 15 में attempt करने होते है and per question carry 2 marks section B जो होता है B section में almost question होते है 50 and we have to attempt only 35 it also carry 2 marks of each so first A section have a 15 question and B section have a 35 question total 50 question each carry 2 marks so total is 100 now for the section A for the section B there is a 0.25 negative marking is there or C section होते होते है उसमें question होते है 75 लेकिन हमें attempt करने होते है 25 आप यकिन नहीं करोगे Life Science में Botany, Geology, Microwology, Bio Technology, Biochemistry काफी subjects है तो इन subjects में almost 25 questions हमारे पसंदीदा select करना है काफी बड़ी बात होती है पहले को read करना है यह काफी बड़ी बात होती है तो इस बार online है तो उसमें भी 75 questions है तो उसमें 25 questions हमें attempt करने होगे Each question will be 4 marks and negative marking is 0.25 तो total 200 marks का paper होगा अभी main मुद्दे पे आते हैं answer की paper होगया अभी answer की काते है तो आप simple से यह करो जैसे ही paper हमें जैसे examination खतम होती है हमारी और हमारे पास paper आता है तो उस paper को हमें क्या करना है आप सिर उससे cam scan कीजे और cam scan करके मुझे mobile में PDF page दीजे मेरा mobile number है 9028179848 मैं repeat करता हूँ 9028179848 मेरी सिर यह request आप लोगों से कि प्लीज मुझे अपना जो भी question paper है आप चाहे chemical science से हो physical science से हो earth science से हो mathematical science से हो life science से हो कोई भी subject से आपको जैसे ही आपका paper खतम होता है आप सिर अपना paper मुझे cam scan करके मतलब scanning करके photo भी बेच सकते हो लेकिन photo थोड़े दिक्कत हो जाती जब आप photo मेंचे एक साथ में बेचते हो उनके arrangement में काफी दिक्कत हो जाती हो नेट का paper काफी बड़ा होता है सो बेटर बन इस आप हर पेच को cam scan कीजिये और cam scan करने के बाद जो PDF फाइल बनेगी 35-36 पेज़े की तो मुझे PDF फाइल बेच कीजिये मैं कोशिश करूंगा के उस question paper की answer की एक दिन में मतलब 24 hour में मैं डिकाल सको हो और नई भी बात almost दो दिन में में तो मैं पूरी definitely answer की upload कर लिए रुखा So dear friends and students मैं हो Professor दिले शामनवानी NETSET exam preparation यह मेरा खुद का channel है और यह channel specially उन student के लिए है जो NETSET exam preparation प्रपेर करते हैं इस channel के उपर मैं सभी के सभी videos डालता हूं जैसे how to get the NET qualified how to attempt the first NET अगर आप behavior हो तो आपको क्या करना चाहिए कौन से subject में study material क्या use करना चाहिए strategies क्या होती है study plan क्या होता है कितने घंटे पढ़ाई करना चाहिए कौन-कौन से books prefer करने चाहिए level क्या होनी चाहिए आपको खुद का experience क्या कहता है इस चीज के बारे में आप दिल्चेश भी क्या रखते हो इतना बड़ा NET का syllabus है लेकिन उसमें से आप कितने topics select करते हो वह topic select करने के पीछे क्या reasons है आपको वह topic पसंद है या तुसे बाब वेटेज के थू जारे है या सभी के सभी चीज है मैं मेरे चैनल पे इसक्राइब करता हू So everyone I request you from bottom of art as soon as you complete your paper just send me the photo copy of a paper by cam scanning and I will you can say feedback to you in just only one day or maybe two days I am again repeating my number mobile number is 9028179848 it's my whatsapp number just whatsapp me and we will again meet in very short period of duration with my new upcoming video मेरा चैनल को subscribe कीजिये और bell icon दबाना मत बुली क्यूंके अगर आप bell icon नहीं दबाऊगे तो आपको वीडियो ये मेरा जो भी नए वीडियो आप तक notification नहीं है तो notification आने के लिए प्लीज वीडियो को देखते रहे और प्लीज सबस्क्राइब आप को प्लीज चानल को बैला अदबायी धंुत क्राइब बाए्नी है झौंच मुलीज आपको मेरा लिए येजjungू झाल